गुपानिंग लास इट्स अवर नेक्स टॉपिक इंटरफेसिस इन जावा ठीक है इस टॉपिक विच असे ये समझाँगे कि किस तरह इंटरफेसिस यूज हुन्दे है मल्टिपल इनहेरिटेंस इंप्लिमेंट करने ले यह इद्दा कहलो कि मल्टिपल इनहेरिटेंस अगर आसे इंप्लिमेंट करनी है जावा दे विच ता ओधे ले ली कि कि मेफ़डस ने उन्हों यूज करन्द ले सब थो इंपोर्टेंट मेफटेंट है इंटरफेस यूज करन्द ठीक है इंटरफेस आए क्वशं most important question है ठीक है ते यह दे विच किस तरीके ना की की attempt करना है आसी देख दे आज लेक्चर दे विच किस तरह चल ला है ठीक है जी so first of all what are interfaces हुं देख यह interface ठीक है उपसे concept से विच आसी एक concept पढ़े आसी data abstraction दा जड़ा मतलब है सेगा कि आसी सिरफ essential details ही सिरफ अपने users नो दिखानियाने बाकी inbuilt details जेडियां उन दियाने जेडियां user नो नहीं जूर रहत है ओवल यह details आसी नहीं दिखानिया अपने user नो ठीक है जुरूरी चीजा दिखानिया है necessary चीजा दिखानियाने user नो बट hide करनियान इंटर्नल डिटेल्स ठीक है ओसी अधरी abstraction यह जासी mostly remote दी example यूज कर देया या फिर कार दे working दी example कर देया ठीक है या mobile दी internal working दी computers दी internal working दी examples असी एरिया कितियां सी ठीक है और interface भी जड़ा है ए ए अबस्ट्रेक्शन नो implement करन दे लिए interface यूज उन्द है ठीक है जिदा inheritance नो implement करन लिए extends keyword यूज कर दे सी parent class, child class दे concept अन्द है polymorphism नो implement करन दे लिए असी method overriding यूज कर दे सी method overloading यूज कर दे सी तांकि यूज कंपाइल time and runtime polymorphism implement कर सकी है similarly interface जड़ा सी यूज करांगे abstraction नो achieve करन दे लिए ठीक है so it is a mechanism to achieve abstraction and to implement multiple inheritance in java ठीक है abstraction achieve करन दे लिए प्लस multiple inheritance नो implement करन दे लिए दोन्यों कमा दे लाई interface जरूरतन दे ठीक है किद्धा बंदा है किद्धा यूज हुंदा है यसी next next slides है विच हो लिए लिए समझ दे रहांगे ठीक है so next is the interface in java is a blueprint of class in java means असे जो हूं तक कर दे हैं कि class एक blueprint है object दा ठीक है ते हूं अगर ओधा भी blueprint दिकाल कर यह था interface है जड़ा की class ज़ा भी blueprint है ठीक है मतलब किस तरह दी मैं class बनाऊंगी in future अगर मैं सोचना होँए तब मैं जुरूरी निक में ओधरी एक parent class बनाऊंगी ओधरी मैं एक interface बना लूँँँदा फायदा की है ओसी next जड़ो example करांगे तो जड़ा चंगी तरह समझ आ जाएगा बट इनना याद रखो कि interface जड़ाए ए ब्लूप्रिंट है class दा अबस्ट्रेक्शन नो एक्षीव करन दे लई या फिर multiple inheritance नो implement करन दे लई इंटरफेज यूँदा है एंटरफेज है कि ए ब्लूप्रिंट है class दा plus it is a collection of abstract methods एटे बच एबस्ट्रेक्ट मेथड्स हुनदे ने abstract method केड़े हुनदे ने ओं methods हुनदे ने जेडे methods नो आसी body define नहीं कर दे ओधी body नहीं दे बोडी नहीं दे ना मतलब ओ curly braces वेच जो आपा लिख दे है ओधी definition sorry एक ता हुन दी है definition ओधी function दी एक कुन दी function दी body ठीक है ओधी body है ना जेटा curly brackets वाला काम है ओधी नहीं देना abstract methods एही केंदे ने ओग क्यों नहीं देना कि ताकि abstraction implement of abstraction केंदी है कि मिन्नों मेरी body ना दो मिन्नों सिर्फ एन असमें काम कोई करना है केड़ा करना हुन में बाद चो future देवेच ज़रूरत हो एग ज़रू देखांगे कितना हुन्दा असी देख देया सिर्फ में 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 कंसेप्ट से याद रखो इड़ा क्लेक्शन ओफ अबस्ट्रेक्ट मेथर्ट्स एंड constant variables उन्दे हुन जावा दे वेचे const keyword दे यूज नी हुन्दा जिद्दा C दे वेचे const keyword उन्दा सी जेड़ा से यूज कर दे सी constant variable डिकलेर करन दे ली बट जावा दे वेचे const keyword यूज नहीं हो सकदा सो ओदे लई इनना ने function sorry variables नू final and static बनाना शुडू किता static keyword दा meaning तो अनू पता है कि static keyword की काम कर दे ठीक है सो final keyword गी है final keyword एक new keyword आया ओगी कर दे साधी method sorry साधी variable नू constant बनान दे अगर मैं दसना होए कि मेरा variable constant है हमेशा same रवे तो ओदली मैं const keyword दी बजाए final keyword यूज करांगी ठीक है सो final keyword जड़ो मैं किसे भी variable देना यूज करां ता ओधी जिन्निया भी inherited classes ओन गिया और सारी classes उन्नों यूज कर सकते है ठीक है सो constant बना अंदली variables नू ए उन्ना अनू final and static दोन्नों तरह दी property प्रवाइड करते है किद्धा करते है यह से अगे देखांगे ठीक है आ कर ली braces तो बार विच जो लिख दे सी ओ नहीं होएगा सिर्फ और ही definition होएगी ठीक है then यह एदा गयलो कि method दी prototype होएगी but method दी body नहीं होएगी ठीक it contains only method signature और function prototype सेम होई गाल ठीक है जसी यह उपर समझ आए we can add assess modifiers to interface मतलब मैं interface दे भी assess modifier implement कर सकती है कि मैं अपना interface दे केड़ी केड़े partner किस तरह दा बनाना चालनी ठीक है assess modifiers की सी के public private protected वो सारे assess modifiers ठीक है next syntax की है अपना interface बनाना दा सब तो पहले आते हुन ऐसी पढ़के हैं कि assess modifier add कर सकते हैं ठीक है जिद्धा सी class में लेकी कर दे सी पहले सब तो पहले public private या प्रटेक्टिड उस तो बाद class keyword then class name interface भी class बंग गुई है so की किता assess modifiers रहान देते हैं जित्थे लिखिया सी class keyword दी जगाते हुन interface keyword इंटरफेस बना रही है तो नेम भी इंटरफेस दे आएगा सो इते इंटरफेस नेम है याद रखियो कि जड़े आंगुलर रैकेट से जड़े भी keywords लिखे होंदे जड़े भी words लिखे होंदे उनना नूँ असी कोई user defined name या user defined variable देनाल असी replace करना हुनदे ठीक है so assess modifier public private protected कोई भी हो चकदा है interface keyword है ये as it is use होएगा interface name दी जगाते कोई ना कोई नाम होएगा मेरे interface दा like class दा कोई ना कोई नाम यूस कर दे सी class अगर student नाम दी class बनाने सी then class student name student class name हुनदा सी ठीक सेम इसे देखना interface then interface ने then next class दी बोडी दे में चाकी हुनदे सी एक ता variables हुनदे सी दूसरा methods हुनदे सी एदे में ची भी हुनदे ने but difference किये जड़े variables होंगे ओ final होंगे by default ठीक है एंड जेडे methods होंगे ओ by default abstract होंगे ठीक है define करना तरीका किया final उस तो बार data type अगर final नहीं भी लगाओगे ताम ही उनने by default होनो final पना देना सो एथे compulsion नहीं है final लिखना तो तार्दा ठीक then data type लिखनी जरूरी है variable नो declare करने then variable name अगर data type मानलो int है variable name a int a is equal to जिनने मी value देनी है उस अनो इत्थे ही देनी पाएगी ओधी value value मैं बाद बिच मी दे सकती है ठीक है then same icon ठीक उस तो बाद अगर methods बनाना है को abstract by default होएगा so मैंनो abstract keyword लिखन दे जुरूरत नहीं अगर लिखते होगे ता गलती नहीं दसेगा यह नहीं मी लिखोगे ता भी चलेगा ठीक है so method बना अन्दा तरीका भी easy return type void type दा method बना इंट टाइब दा float type दा, boolean type दा, byte type दा इस टाइब दा अगर उस तरह दा return value भी करेगा ठीक है so return type method दा नाम उस तो बाद parameters यह थे number of parameters डिफर कार सकते जिनने दुसी लिखने और जिनने भी parameters आने है और यह थे लिख सकते उसे ठीक है पहला point देखिए कि जड़ो कल किती जब है methods दी ठीक है methods कि उन्हें हर बार abstract उन देने by default यह याद रखनी चीज कि जेड़े भी methods उनके interface दे उसारे abstract उनके बार बार abstract keyword की यूज का रही है यह ता मतलब abstraction interface नहीं implement करनी ठीक है then next all methods will not have anybody all methods दी कल किती किसे भी method दी कोई भी body नहीं होनी चाहिए ठीक है only their signature will be there सिर्फ होना दे signature होने चाहिए उस तेलाव कुछ नहीं next point all the fields उनका लागी fields दी fields mean data members देडे होनगे methods देली दो रूल है एक ता abstract होनगे दूसरी का लोना दी किसे भी method दी कोई body नहीं होनी चाहिए ठीक है curly bracket दे अंदर कुछ नहीं लिखना curly bracket भी नहीं दे नहीं simply method दे नाम method दी data type लिखन दो बार method दे नाम उस तो बाद parameters देड़े भी देने हो री bracket से दो ठीक है उस तो बाद semicolon लगा दो ठीक है then fields दी हो गाल किती जावे मतलब data members दी गाल किती जावे उस time दे की करना सी public, static and final ये सारे जे सारे by default हो दे नाल add हो जाने है ठीक है public keyword by default हो दे नाल add हो एगा data member दे नाल मतलब अगर int a लिखोगे तो int a तो पहलना public, static, final ये तीन words आपने अब लिखिया जानगे ठीक है next to implement an interface implements keyword is used in class definition inheritance दे केस दे विचे extends keyword यूज़ किता सी ठीक है but in interface दे केस दे विच implement keyword यूज़ उन्द है ठीक तांकि interface नूँ class तो differentiate कर सकी ठीक है जी so implements keyword याद रखियो इंटरफेस दे लई implements keyword inheritance दे लई extends keyword the class which implements the interface must define all the methods of the interface मतलब jv class interface नूँ implement करेगी ओदली compulsory है कि ओ सारे दे सारे methods नूँ ओना दी body दवे define करना मतलब ओना body provide करना मतलब child class jv होएगी जेडी interface नूँ implement करेगी मतलब interface नूँ inherit करेगी उस class नूँ जरूरी है कि ओ दे interface दे जेडे methods सीगे जेडे abstract सीगे जिनना दी कोई body नहीं सी उनना नूँ कोई न कोई body प्रवाइड करे ठीक है यू cannot create object of an interface most important point है interface दा कि interface दा कदी भी object नहीं create कर सकते ये class दा ये गाम करते है but class दो object बान सकते है interface दा नहीं बान सकते ठीक है and second most important point है कि java interface जेडे है गया है जावादा ओवी is a relationship याद inheritance नूँ गेंदे सी अगर दो classes एक दूसरे नूँ inherit का रही है means ओना दोना दे वेच इस a relationship है and interface भी is a relationship नूँ implement कर दे क्यों क्योंकि class interface नूँ implement का रही है मतलब वोदी properties ले रही है इस a relationship नूँ implement का रही है ठीक है next interface नूँ अगर implement करना बना दा तरीका थे syntax आए हुँ जरो implement करना मतलब class नूँ अपने विच्छे ओदे properties ले आनी है तो ओदे ली की method है class keyword class बना रहे है class keyword class name ठीक है then body दे वेच data members and member function इनना करते असी पहल नहीं कीता है ठीक है ठीक है उस तो बाद अगर मैं implement कर कोई interface करना है तो इंप्लीमेंट कीवर्ड लिखांगी इस तो बाद ही अगर ता inheritance implement करनी है तो एक्स्टेंट का बाद सूपर क्लास नाम लिख दो otherwise एनी चीज़ किप कर दो जिनना रे डिफ कलर दा portion है ठीक है then next move करो implements interface 1, interface 2 जिनने भी interfaces है आसी multiple interfaces नो implement कर सकते है एक time ते मतलब multiple inheritance भी indirect वे देविच हो रही है क्योंकि अगर मैं दो classes नो inherit करना चांदी सी और अनो class भी इंटरफेस बना लो ठीक है जरूरीता नहीं भी होना था मैं object बना वा सिर्फ main problem object बना अंदी आंदी इंटरफेस मतलब एक इंटरफेस नो multiple classes inherit कर सकती है इंप्लिमेंट कीवर्ड यूज करके अगर एक इंटरफेस नो multiple classes inherit कर रही है इंट मीन्स ओथे hierarchical inheritance हो रही है ठीक है secondly एक class can implement many interfaces at the same time मतलब एक class multiple interfaces नो same time थे implement कर सकती है तो एदा मतलब कि यह हो multiple inheritance perform का रही है multiple inheritance सही कहेंदी सी कि एक नालो वद classes नो एक time थे inherit करना ठीक है दो parent classes हुन दिया सी एक child class हुन दिसे ना दे next how interface works so हुन कर लाई interface दी तस अब तो पहलना थे मैं एक interface बना रही है थे ठीक है interface के दा बना रही है interface keyword यूज किता हो दे ली ठीक है then animal नाम रख्या मैं interface दा interface keyword interface name कर ली braces दे वेचर कोई भी variable declare करो then word eat simply जिस तरह के ना class declare कर दे सी उससे तरह के ना किता then जदो इन तुसे compile करोगे dot java file नू compile करोगे ता dot class file बन दिये ठीक है तो ज़ो compile रों नो compile करेगा तो होगी करेगा first line नू as it easy रहन देगा second line की यह एक variable है variable नूँ असी पहलना दास चुकिया कि variables चेड़े है by default public static and final हुन दे सो इस करके उनने public static and final यह तीन keywords अपने आप एदे विच add कर लेते है int i is equal to 10 as it is public static final की कह रहे है कि हुन यह constant variable बान चुक है ठीक है जड़ा public है मतलब कोई भी class इन्नो use कर सकते है इन्नो goal कर ले ठीक है then next void eat सी compiler ने जड़ो इन्नो compile किता ता void eat ते रहा बट ओदे अग्गे दो चीज़ा लगा यहां एक ता public by default उन्नो public बनाने interface दे हर एक element चाहे data member है चाहे member function है उन्नो public कर रखना ने ठीक है secondly abstract बनाया उन्ने member function नो जड़ा member function सी उन्नो abstract करता abstraction implement करन दे ले ठीक है सो ए चीज़ा अपने आप compiler add कर देंदा सानो add करन दी जुरूरत नहीं है अगर तुसी add कर दो then well and good अगर नहीं करोगे ता compiler आपपे add कर देगा ठीक है so as we know that interface fields are public static and final by default ए तीनों चीज़ा हों दे है public static and final by default है and the methods are public and abstract methods की है public and abstract so when we compile our source code of interface then it will add these definitions to the member functions and data members ठीक है जी next हुन एक example नहीं मैं दखान देले की inheritance ते interface जोन एक दुद्धे ना किद्धा similar है ठीक है so अगर कल की तीरा आवे inheritance दी inheritance असी पहलना कार चुके है तो उन्हों रिवाइज ही का रहे है एक animal नाम दी class है जेरे विच eat नाम दा method है थे sop system.out.println दे विच मैं eating प्रिंट का रहे है ठीक है so next है class dog नाम दी उन्हें extend किता animal नो extend keyword inheritance ले ठीक है so extend किता public static word main string args main दी definition में दा signature है ठीक है जी उस तो बाद उन्हें अंदर मैं dog class दा एक object बनाया d is class दा child class दा is equal to new dog ठीक है so मैं d.eat नो जो रहो कोल करांगी ता उस time ते उन्हें dog class eat method नो find किता अगर नहीं मिलिया then extend keyword को गया and उन्हें अपनी parent class दा सी कि मेरी parent class है animal so वे रहे को गया animal दे खोल जाके उन्हें find out किता कि eat नाम दा method ओदे विच कोई है या नहीं है अगर तो ओदे विच eat नाम दा method है then print हो जेगा उन्हें इस case दे विच eat नाम दा method है so eating नो उन्हें प्रिंट कर देना थे ठीक है जी so eating will be printed output will be eating next है interface दी गल उन्हें अगर मैं इस नो ही interface चेंज करना हूँ अवे से program नो तो ओदे लिगी है class सी गी animal ओदी बजाए मैं interface बना देता animal नो ठीक है नेक्स्ट लाइन word eat ए as it is लिखी बट मैं इनना पाड़ पुरा skip कर देता एंड ए वर लाइन भी पूरी skip कर देती बतलब आ तीन लाइन्स स्किप करके इत्थे मैं लगा रहे था पिछे semi पुला हूँ अगर semi पुला लगाता है इत्थे मैं side दे लिख्या abstract word eat means इनने compiler ने अब्स्ट्राक्ट मेथड बना देना है एंड इत्थे पब्लिक भी आएगा ठीक है पब्लिक अब्स्ट्राक्ट word eat बना देगा पब्लिक तहरी हार एक चीज़ होएगी होएगी सो मैं इसका कि पब्लिक लिख्या नी तानू याद करा अंद ली इत्थे abstract लिख्या है compiler ने इत्थे पब्लिक अब्स्ट्राक्ट word eat पूरा लिखना है ठीक है तो आप जड़ा इदी बोडी सी यह मैं नो प्रवाइड नी किती इत्थे करता इंटरफेस नो close next line class dog नाई एक class नाई dog इत्थे की करदी सी extend क्यों क्योंकि inheritance सी बट इंटरफेस है सो यह implement करेगा इनू ठीक है so implements लिख देता keyword then किन्नो करना सी animal नो इनने भी animal नो ही किता फिर क्योंकि interface भी animal सी जो interface नाम ठीक है class dog इंटरफेस ने जो भी इंटरफेस नाम होएगा animal नाम है सो animal ठीक हुन एक rule पड़े असी है कि जड़ी भी class इक इंटरफेस नो implement करेगी उस class देली एक compulsory है कि इंटरफेस दे हर एक method नो ओड़ी बोडी दवे ठीक है सो ओड़ी प्रोवाइड करने लई इस class नो उस method नो overwrite करना पाएगा ठीक सो वोड़ी इड ता लिखिया बट मैं इसे public लिखना compulsory है हुन क्यों क्यों क्योंकि dog class नो नहीं पता कि ओड़ा ए method abstract ठीक है सो ओड़ी definition public है इननने उनो public बना आ दिता से क्योंकि interface इस फोलड पबलिक आ देता सो इसे compulsory ऐसी public लिखिया अगर इसे public नहीं लिखो गे ता ओव एर देगा ठीक है इसकेस दे विच मैनो public नहीं लिखिया बट इसकेस दे विच मैनो इत्थे public लिखना पाएगा interface दे हर एक method नो public keyword जरूर दियाना है ठीक है सो एसे बीने विच ज उन्नों ही उन्ने कॉल करनी है उन्ने interface दे विच जा के चेक की नहीं करना अगर आल कीती जावे यह थे multiple inheritance जीत है यह थे दो classes, let's assume कि यह थे एक animal class जी एक pet class जी बिचाए interfaces जी ऑरे ठीक है कि मेरे जेडा मर्जी method हो भी उन्हें बोडी नहीं देनी अगर बोडी नहीं मिली ता dog class नो लिखना पाएगा ओला नाम ओधी बोडी प्रवाइड करनी पाएगी ठीक है डोग ने ता किते नहीं दस है कि मैं animal class जी इत नूँ बोडी प्रवाइड का रहे है ठीक है सो इते multiple inheritance दी problem आएगी नहीं ambiguity आएगी नहीं क्यों कि dog नो अपनी parent class चो और चीज सर्च करनी जुरूरत नहीं बेंदी ठीक है next होन रिलेशन्शिप की है class दे इंटरफेस दे विच की इस तरह हों दी है सब तो पहली काल थे class थे एक class दूसरी class नो की कर दी है extend कर दी है एत यसी पहला कार चुकी है ठीक है एसी की साड़ी inheritance बेस class चाइल्ड क्लास ए नो inherit का रही है ठीक है सो secondly एक class इंटरफेस नो implement कर दी है यह भी आपा होने हो ने सिख्या बट एक और चीज है अगर एक इंटरफेस ही दूसरे इंटरफेस ना काल करनी चाबे तो ओदले की करेगा वो extend करेगा दो similar चीजा एक दूसरे नो extend कर दियाने बट जिन यह चीज़ सिमिलर नहीं है वो implement कर दियाने एक चीज़ जाद रखियो ठीक है लाइक इत्थे में दसे हो है class A नो extend किता class B ने same interface Q ने interface P नो extend किता दो similar चीज़ां सी बट ज़दों उन्हांने similarity change करनी अपनी class ने interface ने deal करना तो उस time ते implement कीवर यूज़ करना है ठीक है एक class extends another class and interface extends another interface but एक class always implements an interface interface class नो implement ने कर सकता class ने ही implement करना मिशा interface नो याद रखियो ठीक है जी एक relationship है class and interface दे विच inheritance and interface किस तरिके ना use होंदे and data abstraction जेडिया इस layer दे विचियांदे ठीक है next multiple inheritance solve कि दो ही अगर ता class दे काल करिए class दो तरिके है साड़े को multiple inheritance नो implement करने interface दे आन करके एक ता तरिका है कि class होएगी जेड़े दो interfaces नो implement करगी क्योंकि आसी rule पढ़े है कि एक class multiple interfaces नो implement कर सकती है तो एक class दो interfaces नो या दो तो वद interfaces नो implement करें ता आवे multiple inheritance है secondly एक interface दो या दो तो वद interfaces नो extend कर सकता है ठीक है interface multiple interfaces नो extend कर सकता है और multiple inheritance using interface अगर प्रवाइड करनी है तो अधर ली सब तो पहले ना थे ऐसी example लही एक child class है जिनने दो चिज़ा नो inherit करना है एक ता mother दिया properties नो एक father दिया उन एक तो option है कि मैं mother नो भी class बना दमा father नो भी class बना दमा and child नो भी class बना दमा so अगर मैं न दोना नो implement sorry extend करन दी कोशिश करांगी तो आएगा error so a ता possible नहीं है ठीक है second option है कि मैं mother and father दोना नो भी बना दमा interface and child नो भी बना दमा class and एक class multiple interfaces नो implement कर सकती है so एक ता solution ए है second solution की है कि मैं mother नो भी बना दमा एक interface father नो भी बना दमा एक class and child भी एक class होवे एधनल क्यों होएगा मैं की लिखांगी इस line दी बजाए class child extends father क्योंकि father एक class गी ठीक है extends father implements mother इस तरीके नहीं लाइन अगर लिखांगे ता ओदे नाल भी multiple inheritance use हो जाएगी ठीक है so complexity वीच ना जान दी बजाए असी यह की करांगे असी easy program समझ दे है हब तो पहल ना थे interface इक बनाया father नाम दा father दे call असी define कर देता कि void features नाम दा एक method होएगा and on the semicolon लगा रिता ठीक है so जो जो इननक पार्ट अगर असी compile करिया तीन चार लाइन्स नो ता की करेगा जावाद compiler की करेगा यह दे अग्गे public abstract दो keywords लगाके इननों abstract method बना देगा similarly interface बनाया mother नाम दा and avoid skills नाम दा एक method बनाया होदे विच ठीक है जो इननक पार्ट नो compile करांगे तो public abstract एदे अग्गे अपने आप आजेगा next class एक बनाई child child class बनाई उनने implement करना है interfaces नो interface मेशा implement अंदे extend नहीं याद रखियो ठीक है implements किनों किनो father and mother दो interfaces नो मैं implement कर रही है इनना दिया properties सारी है child class को आ गिया सो अगर ता एक चीज़ त्यानुक्यों अगर तुसी आ दोनों methods नो body provide नहीं करोगे ता इत्ते आएगा एक error error की कहेगा कि तुसी अपनी base class या interface दे methods नो body provide नहीं किती क्योंकि interface जारूल नहीं केंदा है कि interface केंदा जेड़ा भी में नो use करेगा जेड़ा भी में नो implement करेगा ओधली compulsory है कि वो मेरी methods नो body दवे ठीक है एदे लही public void features उन्हें public keyword लगाना compulsory है तो आनो पहला दास चुकी है same method भी public keyword लगाना compulsory है एदे body ते sorry एदे method थे ठीक word features method से गा ओधे public keyword लगाया तो में ता features method नो call होई है similarly skills method से गा ओधे public लगाया तो skills method नो call होई है ठीक है then next public static word main ओधे विच में child class एक c object बनाया ठीक है child class दो object बनाया इंटरफेस दो object अगर बना दी कुशिश करोगे ता ओधे भी error देगा कि interface cannot be instantiated मतलब कि interface दा instance variable means object cannot be declared ठीक है so child class एक class से कि child इस करके ओधे object बन गया then c.features नो call करोगे तो उन्हों parent class को जाके देखन दी load नहीं क्योंकि features तो उन्हों अपने को ली मिल गया क्यों मिल या क्योंकि interface के अन्रा से कि feature नो तो अपने body प्रवाइड कर मैं नहीं provide करनी body ठीक है similarly skills नो जो नो call हो ली तो उन्हों में अपने body जो मिल गया सो उन्हों parent class दे जाके parent दे विच पेरेंट दे विच पेरेंट इंटरफेस दे विच जाके find करन दी जरूरत नहीं पाई तो या उप्पूट के आएगी सब तो पहला तो आएगी features method देन आएगी skills method ठीक है इस तरह के ना multiple inheritance using interface can be implemented ठीक हुन next दो अडली कुछ questions सब तो पहला question तो यह है multiple inheritance in Java can be implemented using which concept in Java means अगर सी Java दे विच multiple inheritance use करनी है implement करनी है तो केडा concept use कर सकते हैं आज दे video lecture से जो चीज़ा समझियाने और नहीं questions ने ठीक है important questions ने अगर possible होया तो please comments दे विच जरूर reply करियो ठीक है try जरूर करियो ना questions नो ठीक next question है which keyword is used for the interface मतलब अगर interface use करने class दे विच तो केडा keyword सी like extends keyword सी inheritance ली so interface ली केडा keyword सी ठीक है next question by default all the methods of an interface are dash and dash दो keywords use हुन दे हर एक method दे अगे interface दे ठीक है जड़े by default add हो जण दे अगर ना सी add करी हो केड़े keywords ने ठीक है next question by default all the data members of an interface are dash dash and dash मतलब data members तीन उनना दे अगे assess modifiers कहलो या फिर कहलो उनना दे कुछ property नो define करन दे ली दो keywords तीन keywords यूज उन दे ठीक है उन data members दे लई अगे भी तीन keywords अपने आप add हो जड़े ने करके अपनी queries तुसे अरांद दे सकते में ठीक है जी thank you class